लंबे समय से Rajasthan विश्वविद्यालय के संविदा कर्मचारी अपने विभिन्न मांगों को लेकर यूनिवर्सिटी प्रशासन को ज्ञापन दे रहे हैं, लेकिन प्रशासन की ओर से मांगे नहीं माने जाने के बाद संविदा कर्मचारी अब उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के आवास पर पहुँचे, जहाँ उन्होंने सचिन पायलट को ज्ञापन सौंपा। दरअसल संविदा कर्मचारी पिछले कई महीनों से Rajasthan विश्वविद्यालय प्रशासन से कर्मचारियों की सूची Rajasthan सरकार को भेजने और संविदा कर्मचारियों का वेतन सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार अठारह हजार करने और साथ ही संविदा कर्मचारियों की कार्यावधि का आदेश कम से कम एक साल से निकलवाने की मांग कर रहे हैं।